नमस्कार दोस्तों, मैं baburam patel आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि आप देख रहे हैं कि Pheretima posthuma जो कि Annelida संघ का एक महत्वपूर्ण प्राणी है, Annelida संघ का, ठीक है। तो इसका चलिए इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। इसका जो कॉमन नाम है यह क्या है, ये Pheretima जो पोस्थुमा है कॉमन इंडियन earthworm है। कॉमन इंडियन earthworm, सामान्य भारतीय kechua हम लोग पढ़ने चल रहे हैं, kechua. देखिए सबसे पहली बात कि बिलोंग टू क्लास ऑलिगोकीटा, यह किस क्लास से बिलोंग करता है दोस्त, तो इसका जो क्लास है वह है ऑलिगोकीटा, ऑलिगोकीटा क्लास का है यह, ठीक है। कौन, Pheretima posthuma, ठीक है। और देखिए दूसरा जो पॉइंट्स है कि knowledge of Pheretima is mainly due to the work of K N Bahl. सबसे पहले इसकी जो kechua है इसके बारे में बताया, इसकी खोज किया किसने, के एन बहल, कर्म नारायण बहल ने सबसे पहले बताया, जो सबकी जानकारी में आया। तो इसका श्रेय किनको जाता है, के एन बहल को, Pheretima posthuma के बारे में, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है कि it is burrowing animal. यह जो Pheretima posthuma है अर्थात भारतीय जो kechua है, भाई आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ लोग जो है मछली फंसाते हैं तो kechua को लगा करके कटिया में मछली फंसाते हैं, वही kechua के बारे में हम बात कर रहे हैं, जो भारतीय किसानों का जो मित्र कहलाता है kechua, उसी kechua के बारे में बात कर रहे हैं। It is burrowing animal. यह कहाँ रहता है दोस्त, लिविंग इन बरो। यह कहाँ रहता है, बिल में रहता है, बिल में, साइड वाला बिल नहीं, सीधे सीधे जमीन के अंदर सीधे, मतलब 90 डिग्री पर, आप ऐसा कहें 90 डिग्री पर यह बिल बनाता है, ठीक है। मेड इन मॉइस्ट सॉइल, और ये कहाँ बिल बनाता है, मॉइस्ट, नम भूमि में, नम मृदा में अपनी बिल बनाता है, ठीक है। और कितनी गहराई तक, लगभग 20 से 30 सेंटीमीटर की गहराई तक। लेकिन जब इसके अनफेवरेबल कंडीशन होती तो काफ़ी गहराई में चला जाता है, मीटर की गहराई में चला जाता है। यहाँ तो हमने आपको बताया कि कितनी गहराई में, 20 से 30 सेंटीमीटर गहराई में होता है, ठीक है। यह kechua। Earthworm is nocturnal, मतलब यह क्या होता है, रात्रि चरण प्राणी होता है। That is, that is I E का मतलब क्या है, that is अर्थात एक्टिव, सक्रिय कब होता है, ड्यूरिंग नाइट। यह रात्रि के समय सक्रिय होता है। Earthworm जो होता है यह रात्रि के समय सक्रिय होता है, ठीक है। और इसका जो कलर है भाई, कलर इस किस कलर का होता है, तो ब्राउन, भूरे कलर का, और अथवा क्ले कलर्ड, क्ले मीन्स मिट्टी, मिट्टी के कलर का होता है अथवा यह भूरे कलर का होता है। और इसकी जो स्किन होती है विशेष, इसकी जो है कुछ खास बात है, इसकी स्किन में क्या होता है, कंटेन्स पिगमेंट पारफायरिन। देखिए कलर ब्राउन और अथवा यह जो है मिट्टी के कलर का होता है। इसकी स्किन देखिए, skin contain pigments called porphyrin. इसकी जो स्किन होती है, त्वचा होती है, इसमें एक विशेष प्रकार का वर्णक होता है जिसे पारफायरिन कहते हैं, विच जो प्रोटेक्ट बाय स्ट्रांग लाइट अथवा यूवी लाइट, ठीक है।
जो अल्ट्रावायलेट किरणों से इसकी रक्षा करता है, यही पायरफायरिन पिगमेंट जो इसके कहाँ होता है, त्वचा में होता है इसकी, या मजबूत लाइट से इसकी रक्षा करता है, ठीक है। डेट्रिटस कहलाता है क्योंकि यह क्या खाता है भाई, यह kechua जो है डेट्राइटस कहलाता है। क्यों? क्योंकि यह जो है क्या ईट करता है, ह्यूमस, मृदा, ठीक है, इस, या कहिए आप सॉइल, सॉइल वोरस, ठीक है, सॉइल वोरस होता है ये, क्योंकि यह क्या खाता है, मिट्टी खाता है, इसलिए इसको डेट्राइट कहा जाता है। इसकी बॉडी कैसी होती है, देखिए इसकी बॉडी कैसी होती है, सिलेंड्रिकल होती है, बेलनाकार होती है, बाइलेटरल होती है और सिमेट्रिकल होती है, इलोंगेट लंबी होती है विथ मेटामेरिक सेगमेंटेशन। और इसकी जो शरीर होता है बिल्कुल मेटामेरिक सेगमेंटेशन के साथ होता है, खंड होता है पूरे शरीर में। क्या स्पष्ट होता है दोस्त, इसके पूरे शरीर में खंड स्पष्ट होते हैं, बिल्कुल इस तरीके से मेटामेरिक सेगमेंटेशन और रिंग होती है इसके पूरे शरीर में, ठीक है। इसकी देखिए जो बॉडी होती है, इसका जो शरीर है, इसका बॉडी कहीं कहीं पर आपको 80 से 120 लिखा मिलेगा, लेकिन ये मोस्टली जो है 100 से 120 खंडों में इसका शरीर बटा होता है। इसका पूरा शरीर जो लंबा सा होता है ये पूरा एक 100 से 120 खंड में बटा होता है इसका शरीर। और इसके शरीर को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। इसके शरीर को कितने भाग में? तीन भाग में बांटा गया है। एक तो पहला हो गया ऊपर सबसे हेड, और दूसरा हो गया जो बीच का होता है बिल्कुल ट्रंक, और सबसे लास्ट का जो होता है उसे टेल कहते हैं। तो इसका जो ट्रंक रीजन है, इसका जो बीच वाला भाग है, इससे देखिए तीन रीजन में बांटते हैं। इसका जो ट्रंक वाला भाग है तीन रीजन में बटा होता है। तीन रीजन कौन कौन से हैं दोस्त, उसे देखिए। एक तो है पहला प्री क्लाइटेलर रीजन, और दूसरा है क्लाइटेलर रीजन, और तीसरा है पोस्ट क्लाइटेलर रीजन। इसका मतलब यह हुआ कि जो इसका ट्रंक होता है क्लाइटेलर रीजन होता है, और यह क्लाइटेलर रीजन तीन भाग में बटा होता है, प्री क्लाइटेलर रीजन और क्लाइटेलर रीजन और पोस्ट क्लाइटेलर रीजन। एक बात और यहाँ आपको समझना पड़ेगा, मैंने बताया इसमें खंड कितने होते हैं, 100 से 120 तक, लेकिन इसका जो प्री क्लाइटेलर रीजन होता है 1 से 13 खंड तक कहलाता है। मतलब प्रारंभ से 1 से 13वें खंड तक का जो भाग है उसे क्या कहते हैं, प्री क्लाइटेलर रीजन कहते हैं, 1 से 13वें तक। और जो क्लाइटेलर रीजन है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भाग है, और यह होता है 14, 15 और 16, ठीक है। 14, 15, 16 वाला जो खंड होता है, ये तीन जो खंड होते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसे कहा जाता है क्लाइटेलर रीजन, इसे आप नहीं भूलिएगा। क्लाइटेलर रीजन जो है 14, 15 और 16 होता है। और जो पोस्ट क्लाइटेलर रीजन होता है 16 के बाद जो 17 होता है 70 से लास्ट तक, अर्थात 17 से अंत तक होता है। कौन सा? Post clitellar region. हम बात कर रहे हैं अभी इसके, देखिए तीन रीजन होते हैं, प्री क्लाइटेलर और जो है क्लाइटेलर और पोस्ट क्लाइटेलर रीजन। अब यहाँ देखिए ये है पूरा, यह kechua है। ये क्या है दोस्त? ये है kechua. ये देख रहे हैं लंबा लंबा kechua.
ये kechua लंबा लंबा होता है और कछुआ गोल गोल होता है। कछुआ गोल होता है, ये kechua है, ठीक है, kechua. इसका ऊपर सबसे देख रहे हैं कि माउथ पार्ट्स है, माउथ पार्ट्स है, जो देखिए माउथ से ही निकला है प्रोस्टोमियम। ये यहाँ देख रहे हैं प्रोस्टोमियम भाग है, यही बिल बनाने में सहायता करता है, मिट्टी को खोदता है। कौन? प्रोस्टोमियम कहलाता है, ठीक है। और प्रोस्टोमियम के ठीक नीचे इसका जो माउथ का जो पहला भाग होता है, पहला खंड होता है, कहलाता है पेरिस्टोमियम। देखिए इसमें आप कंफ्यूजन नहीं होइएगा, एक है प्रोस्टोमियम और दूसरा का है पेरिस्टोमियम। तो प्रो मतलब प्राथमिक, पहले, तो पहले सबसे इसका मुंह आया, ठीक है, माउथ, और उसके जस्ट नीचे का जो पहला खंड है पेरिस्टोमियम है, ठीक है। और फिर दूसरा, तीसरा, और सभी खंड में होते हैं सीटी। क्या होती है भाई? सीटी होती है, ठीक है, रिंग ऑफ सीटी। अभी मैं बताता हूँ सीटी क्या है भाई, ठीक है। इसके लोकोमोशन में हेल्प करता है, चलने में सहायता करता है। देखिए अब यहाँ इसका जो खंड है पूरा, मैंने बताया कि सौ से किस कितने खंड में, सौ से एक सौ बीस खंडों में यह इसका पूरा शरीर बंटा होता है। मैंने बताया कि सबसे पहले जो है एक से तेरह तक प्री क्लाइटेलर रीजन होता है, एक से कहाँ तक, तेरह तक, और फिर चौदह पंद्रह सोलह, चौदह पंद्रह सोलह क्लाइटेलर रीजन है, और फिर सत्रह से लेकर अंत तक पूरा जो है आप जानते हैं पोस्ट क्लाइटेलर रीजन है, ठीक है, लास्ट तक। इसमें जो है मेल जिनाइटल एपर्चर देख रहे हैं आप कि चौदहवें में है और अठारहवें में है male sorry female genital aperture जो है यह है किसमें, चौदहवें खंड में, और अठारहवें खंड में है मेल जिनाइटल एपर्चर। तो इसे आप ध्यान रखिएगा दोस्त। और जो इसका एनस होता है एकदम सबसे नीचे पोस्टीरियर, सबसे नीचे भाग में, और ये टेल होता है, और इसके टेल में सबसे अंत एंड जो होता है उसे कहते हैं पाइजीडियम। क्या कहते हैं? पाइजीडियम। एक खास बात और यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो सबसे लंबा kechua होता है, सबसे बड़ा kechua होता है, लॉन्गेस्ट जो earthworm होता है वो होता है मेगा स्कोलेक्स। उसके, उसको नाम क्या देते हैं? मेगा स्कोलेक्स। और लगभग तीन मीटर तक बड़ा हो जाता है, ठीक है, मेगा स्कोलेक्स। और कहाँ होता है? दक्षिण भारतीय kechua है ये मेगा स्कोलेक्स, यह दक्षिण भारतीय kechua है। कौन? मेगा स्कोलेक्स। इसकी लंबाई आप देख रहे हैं सेंटीमीटर में नहीं दोस्त, मीटर में भी पहुंच जाती है। और जो यूटाइफस है यह उत्तर भारत का kechua है, ठीक है, उत्तर भारत का। तो अगर पूछ लिया जाए कि सबसे लॉन्गेस्ट कौन होता है earthworm, तो मेगा स्कोलेक्स जो दक्षिण भारतीय kechua है लगभग तीन मीटर तक होता है। अगली खास बात क्या है इसमें, देखिए दोस्त, इसमें जो एपर्चर होते हैं, तीन एपर्चर होते हैं वेंट्रल साइड में। कितने एपर्चर? छिद्र तीन होते हैं। एक तो माउथ हो गया और दूसरा का सबसे नीचे हो गया एनस, और यहाँ पर और छिद्र क्या होते हैं? नेफ्रिडियोपोर। इन नेफ्रिडियोपोर के बारे में थोड़ा सा आपको विस्तार से देखना है। नेफ्रिडियोपोर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नेफ्रिडियोपोर, ठीक है। मैंने बताया तीन इसमें एपर्चर होते हैं इस पूरे केचुए के शरीर में। यह जैसे kechua का शरीर है पूरा, तो तीन छिद्र होते हैं, एक तो माउथ हो गया, एक एनस हो गया, और इसमें नेफ्रिडियोपोर होते हैं। यह नेफ्रिडियोपोर जो होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के नेफ्रिडियोपोर पाए जाते हैं। वो कैसे, देखिए, पहला है फेरेंजियल नेफ्रिडिया, और दूसरा है इंटीग्यूमेट्री नेफ्रिडिया, और नेफ्रिडिया सेप्टल नेफ्रिडिया, ठीक है। फेरेंजियल जो नेफ्रिडिया होता है यह खंड किस खंड में होता है? चार पाँच छः।
चार पाँच छः खंड में होता है चार सौ छप्पन, ठीक है, ऐसा आप समझ लीजिए। चार पाँच छः खंड में होता है फेरेंजियल नेफ्रिडिया। और जो एंटीगुमेंट्री नेफ्रिडिया होता है ये सेवन से लेकर मतलब आफ्टर सिक्स, ठीक है, पहले छह खंड के बाद से अर्थात सातवें से लेकर अंत तक पूरे होते हैं, अंत तक, सातवें से लेकर अंत खंड तक होते हैं इंटीग्यूमेंट्री नेफ्रिडिया। यह बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। और एक बात और हम बता दें, इस नेफ्रिडिया में लगभग प्रत्येक सेगमेंट में, प्रत्येक खंड में जो है लगभग दो सौ, दो सौ से लेकर ढाई सौ नेफ्रिडियोपोर होते हैं। दो सौ से लेकर ढाई सौ जो है नेफ्रिडियोपोर होते हैं प्रत्येक खंड में। लेकिन, लेकिन एक बात और ध्यान रख लीजिए, मैं बता रहा हूं सात से लेकर अंतिम तक पूरे इंटीग्यूमेंट्री नेफ्रिडिया होते हैं और प्रत्येक खंड में कितने नेफ्रिडियोपोर होते हैं, दो सौ से ढाई सौ नेफ्रिडियोपोर होते हैं। लेकिन यहां पर, लेकिन क्या भाई, चौदह पंद्रह सोलह, ये जो खंड है चौदह पंद्रह सोलह खंड है, ये कहलाता है क्लाइटेलर रीजन। आप जानते हैं क्या है, ये क्लाइटेलर रीजन है। इस खंड में लगभग दस गुना नेफ्रिडियोपोर पाए जाते हैं। दस गुना का मतलब अगर ढाई सौ हैं तो ढाई सौ दहम्मा पच्चीस सौ नेफ्रिडियोपोर होते हैं। इसमें कितने होते हैं, पच्चीस सौ नेफ्रिडियोपोर होते हैं, चौदह पंद्रह और सोलह में होते हैं, ठीक है। इस क्लाइटे, इसे कहते हैं क्लाइटेलर रीजन। और इस कारण से इसमें इतने ज़्यादा नेफ्रिडियोपोर पाए जाने के कारण इस खंड को, क्लाइटेलर रीजन को कहा जाता है फॉरेस्ट ऑफ नेफ्रिडिया। इसे कहा जाता है फॉरेस्ट ऑफ नेफ्रिडिया। किसे कहते हैं दोस्त, forest of nephridia clitellar region को क्यों कहते हैं, क्योंकि यह चौदह पंद्रह सोलहवां खंड है, इसमें लगभग ढाई सौ नेफ्रिडियोपोर पाए जाते हैं, ठीक है। और जो सेप्टल नेफ्रिडिया है यह पंद्रह से लेकर लास्ट तक कहलाता है सेप्टल नेफ्रिडिया, ठीक है। अब इसमें जो देखिए एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या होता है, तो इसका उत्सर्जी जो अंग होता है क्या होता है, सेगमेंटल नेफ्रिडिया कहलाता है। उत्सर्जी इसका अंग सेप सेगमेंटल नेफ्रिडिया, ठीक है, segmental nephridia. Ectodermal in origin, यह उत्पत्ति में कैसा होता है, इक्टोडर्मल होता है, यह भी आप ध्यान में रखिएगा। इक्टोडर्मल इन ओरिजिन कौन, सेगमेंटल नेफ्रिडिया। और यह किसके एनालॉगस होता है भाई, एनालॉगस टू वर्टिब्रेट किडनी। यह किसके जो है एनालॉगस होता है, वर्टिब्रेट में किडनी की तरह। जैसे किडनी का काम क्या है, उत्सर्जी, उत्सर्जन का काम करता है किडनी, ठीक है, आप जानते हैं। उसी तरीके से यह भी जो नेफ्रिडिया है यह भी उत्सर्जन का काम करता है, एक्सक्रीशन का काम करता है। तो यह किसके एनालॉगस हो गया भाई, किडनी के, ठीक है। और एक खास बात और ध्यान रखिएगा, यह भी क्वेश्चन जो स्पर्मेथिकल पोर्स, स्पर्मेथिकल पोर्स है, यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पर्मेक स्पर्मेथिकल पोर्स ये चार जोड़ी होते हैं, स्पर्मेथिकल पोर्स ये चार जोड़ी होते हैं। किस खंड में होते हैं, तो पांचवें, छठवें, छठवें सातवें, सातवें आठवें और आठवें नौवें, अर्थात कितने पेयर हैं ये, चार पेयर हैं स्पर्मेथिकल पोर्स। कितने जोड़ी हैं भाई, चार जोड़ी हैं। कहां से कहां तक, पाँच छः, छः सात, सात आठ, आठ नौ। यही इसके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है दोस्त। और ध्यान दीजिए, आप देखिए भाई, मैं बता रहा हूं कि ये जो स्पर्मेथिकल थिकल पोर्स है, स्पर्मेथिकल पोर्स है, यह करता है स्टोरेज ऑफ स्पर्म, स्पर्म को स्टोर करता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very very most important. Storage of sperm कहाँ होता है? तो ये होता है स्पर्मेथिकल पोर्स में। और किस खंड में होते हैं, अर्थात इसकी संख्या होती है चार जोड़ी, और खंड होते हैं पाँच छः, छः सात, सात आठ और आठ नौ, यह खंड होता है। ठीक है, अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न और आ गया भाई, क्या आ गया? Female genital pore, male genital pore, किस खंड पे होता है यह जिनाइटल पोर? यही इसके सबसे ज़्यादा पूछा जाते हैं। इतने खंड होते हैं, इतने पोर होते हैं कि कहाँ सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए इसका जो फीमेल जिनाइटल पोर होता है वह किस खंड में होता है? पहले होता है। ठीक है, क्या होता है? पहले होता है फीमेल जिनाइटल पोर, इसका फोर्टीन्थ सेगमेंट पे होता है, चौदहवें खंड पर होता है। इसका कौन सा, देखिए मैंने बताया अभी भाई, क्लाइटेलर रीजन कौन सा होता है? चौदह, पंद्रह और सोलह। ठीक है, क्लाइटेलर रीजन। तो ये फीमेल जिनाइटल पोर चौदहवें खंड पे होता है। और इसमें जो ओवरी होती है, एक जोड़ी ओवरी होती है, जैसे मानव में एक जोड़ी, वैसे kechua में एक जोड़ी ओवरी होती है। एक जोड़ी का मतलब दुई ओवरी होती है। और किस खंड में होती है? तेरहवें सेगमेंट में। ओवरी तेरहवें सेगमेंट में है। और फीमेल जिनाइटल पोर किसमें है? चौदहवें सेगमेंट में है। समझ रहे हैं आप? ऐसा समझिए कि फीमेल है तो आप, आप जानते हैं कि सोलह वर्ष की उम्र बड़ी नाजुक मानी गई है। कोई भी गाना भी अगर बनाया गया तो उसमें है ना, बाली उम्र को सलाम, जो सोलह वर्ष की तेरी पहली उम्र को सलाम, तो सोलह नहीं, यहाँ चौदह समझिए। जो kechua केचुआइन है यहाँ सोलह समझिए। तो इसका जो फीमेल जिनाइटल पोर है वो चौदहवां सेगमेंट कहला रहा है, और इसमें जो ओवरी है वो तेरहवें सेगमेंट्स में बनती है। और जिसका मेल जिनाइटल पोर है वह होता है अठारहवें खंड में। आप जानते हैं कि पुरुष के लिए कौन सा, आप जानते हैं कि वह वोटर लिस्ट में कब आ जाएगा, अठारह वर्ष का जब हो जाएगा भाई, अठारह वर्ष की आयु में आ जाएगा तो कहेंगे भाई ये वयस्क हो गया, इसके शादी वादी कर दीजिए। किसका? लड़का का। और लड़का से लड़की का कम होना चाहिए, तब फीमेल मतलब ये केचुआइन है, केचुआइन चौदह चौदहवें खंड में इसका जिनाइटल पोर, और जो इसमें नर है यानी मेल जिनाइटल पोर वो अठारहवें में है। तो आप समझिए चार वर्ष का अंतर, जैसा भी आपको याद हो सके वैसा आप याद करने का प्रयास करिएगा, ठीक है। लेकिन अठारहवें खंड में कौन है? ये है मे, मेल जिनाइटल पोर। और इसमें जो टेस्टिस होते हैं, टेस्टिस टेस्टिस जो है दसवें और ग्यारहवें खंड में होता है। किस खंड में होता है? दसवें और ग्यारहवें खंड में होता है टेस्टिस। और ओवरी किस खंड में होता है? तेरहवें में। ये बात ध्यान रखिएगा। और ओवरी एक जोड़ी होती है, यहाँ टेस्टिस भी पेयर में होते हैं, लेकिन अब यहाँ दसवें में एक पेयर और ग्यारहवें में एक पेयर, तो कितने पेयर हो गए भाई? दो पेयर हो गए, दो दूनी चार हो गए। कितने हो गए? चार टेस्टिस हो गए, ठीक है, दो पेयर टेस्टिस हो गए यहाँ पर। और ओवरी एक पेयर है और टेस्टिस कितने पेयर हैं? दो पेयर हैं, क्योंकि दसवें खंड पे और ग्यारहवें खंड पे। और मेल जिनाइटल पोर कहाँ पाया जा रहा है? ग्यारहवें खंड पे, ठीक है। अब मेल जेनाइटल पैपिली भी, अब यहाँ देखिए मेल जेनाइटल पैपिली, यहाँ अठारह को छोड़ दीजिए तो अठारह के पहले सत्रह है, फिर अठारह के बाद उन्नीस है। तो मेल जेनाइट मेल जेनाइटल जो पैपिली होती है वह होती सत्रह और उन्नीसवें में, अर्थात दो पेयर होती है। यह जनन के समय में क्या करती है मेल जेनाइटल पेपिली, सत्रहवें उन्नीसवें में होती है। देखिए जनन तो यहीं से होगा अठारहवें से, जब ये जनन के लिए इससे संपर्क करता है चौदहवें खंड से, तो भाई इसको स्थिर बनाने के लिए कुछ तो कुछ पकड़ने के लिए होना चाहिए। तो ये क्या काम करता है मेल जेनाइटल पेपिली, यह जनन के लिए kechua को क्या करता है, वेंट्रोलेटरल स्थिति में बांधे रखता है, मतलब केचुआइन को जकड़ लेता है ये, समझ रहे हैं, रिप्रोडक्शन के समय में, ठीक है। और इसलिए जब जकड़ लेता है, सहायता करता है जनन में, तो इसको कहते हैं एसेसरी ग्लैंड्स। इसे क्या कहा जाता है दोस्त, मेल जेनाइटल पैपिली को एसेसरी ग्लैंड्स भी कहा जाता है, ठीक है। जो, जो कहाँ होता है सत्रह उन्नीस, क्योंकि अठारहवें में तो ये खुद ही जो है मेल जेनाइटल पोर है। मेल जेनाइटल पोर जब टच करेगा तो इसके एक बाद वाला एक पहले वाला दोनों जकड़ लेते हैं पकड़ के, ठीक है। अब यहां देखिए सीटी, सीटी अगला पॉइंट्स क्या है, सीटीज लोकोमोटरी आर्गन। यह जो है ये सीटी क्या है, लोकोमोटरी आर्गन है, इसके गमन में सहायता करता है। फाउंड ऑल ओवर बॉडी, सभी पूरे शरीर पाया जाता है, लेकिन यहां ध्यान देखिए एक्सेप्ट, इसके अलावा, किसके अलावा, फर्स्ट सेगमेंट और क्लाइटेलर रीजन और लास्ट सेगमेंट, ठीक है। तो आप जानते हैं कि फर्स्ट और लास्ट दोनों में नहीं होंगे, कौन नहीं होंगे, सीटी, और इसके साथ साथ क्लाइटेलर रीजन में। क्लाइटेलर रीजन आप जानते हैं कि कौन सा कहलाता है, चौदह पंद्रह और सोलह। तो फर्स्ट, अ, सेगमेंट में चौदह पंद्रह सोलह में और लास्ट में यह सीटी नहीं होती है, ठीक है। सीटी नहीं होती किसमें, फर्स्ट में और लास्ट में, और तेरह चौदह पंद्रह क्लाइटेलर रीजन में नहीं होती है। इस सीटी का आकार कैसा होता है भाई, यह सीटी यस आकार की होती है और कलर में येलोइश होती है और यह काइटिनस होती है। कैसी होती है, काइटिनस होती है। अगली खास बात देखिए भाई, बॉडी कैविटी ट्रू सिलोम, इसकी बॉडी कैविटी हैज ट्रू सिलोम, इसके जो बॉडी, जो शरीर की गुहा होती है सत्य होती है, इसे कहते हैं साइजोसील कैविटी। कौन सी, schizocoel contain milky alkaline coelomic fluid, जिसमें इस साइजोसील में क्या होता है, एक मिल्की, मिल्क के समान, दूध के समान एल्केलाइन सिलोमिक फ्लूइड होता है, ठीक है। क्या होता है भाई, सिलोमिक फ्लूइड भरा होता है, ठीक है, जिसकी सहायता से ये मूवमेंट करता है, चलता है। और यहाँ एक विशेष प्रकार की देखिए सेल्स है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, देखिए मैंने हाईलाइटर द्वारा ये हाईलाइट कर रखा है, क्लोरागोगन सेल, ठीक है। क्लोरागोगन सेल आर स्मॉल, छोटी होती हैं, और इसका आकार कैसा होता है क्लोरागोगन सेल का, स्टार शेप्ड होती है, और कलर कैसा होता है, येलो कलर का होता है, ठीक है। येलो सेल्स हैं, छोटी हैं, स्टार की तरह हैं, तारे नुमा है क्लोरागोगन सेल। इनका काम क्या होता है क्लोरागोगन सेल, क्यों हमने स्टार किया भाई, तो ये करती हैं स्टोरेज ऑफ रिजर्व फूड, यानी संचित भोज्य पदार्थ को क्या करती हैं, भोज्य पदार्थ को ये संचित करने का काम करती हैं क्लोरागोगन सेल्स। आप क्लोरा, क्लोरोफिल आप जानते हैं क्लोरोफिल के द्वारा प्रकाश संश्लेषण होता है जिससे भोजन बनता है। अब वही क्लोरो, क्लोरोफिल तो यहाँ नहीं होगा, लेकिन आपको याद करने के लिए मैं बता रहा हूँ, क्लोरो का मतलब क्लोरोफिल, वो संचित कराता है बना करके। तो क्लोरागोगन, इसका काम होता है रिजर्व फूड को क्या करना, स्टोर करना, ठीक है, और साथ साथ में एक्सक्रीशन करना। और ये क्लोरागोगन सेल्स होती हैं, ये किसके एनालॉगस होती हैं, तो analogous to the liver of vertebrate. Vertebrate में बिल्कुल लीवर के एनालॉगस होती हैं। यह क्वेश्चन सबसे बार सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है, ठीक है, कि क्लोरागोगन जो सेल्स होती हैं किसके एनालॉगस होती हैं, तो ये एनालॉगस होती हैं लीवर के, लीवर के एनालॉगस होती हैं क्लोरागोगन सेल होती हैं, ठीक है। और एक खास बात देखिए, जो kechua है, kechua में सात नौ बारह तेरह, यानी सात नौ बारह तेरह, इस खंड में चार खंड हैं, सात नौ बारह तेरह, इस खंड में जो है हार्ट होता है। क्या होता है भाई? हार्ट पाया जाता है। कितने हार्ट होते हैं इसमें? सात नौ बारह तेरह में इसमें वन पेयर इन ईच, यानी प्रत्येक जो है खंड में एक जोड़ी हार्ट होते हैं। तो कितने जोड़ी हो गए भाई? चार जोड़ी हार्ट होते हैं इसमें। कितने जोड़ी? चार जोड़ी हार्ट इसमें पाए जाते हैं। मीन्स कितने हुए? आठ, ठीक है। तो हम लोगों में तो दिल एक ही है, अगर टूट गया तो भाई हम लोग पूरा टूट जाते हैं, पूरे जीवन से टूट जाते हैं। लेकिन इसका दिल सोचिए, ऐसे आठ दिल हमारे में होता तो आठ बार टूटा था तब उन हम लोगों को तकलीफ होती, समझ रहे हैं ना, अंतिम बार में तकलीफ होती। तो इसमें कितने चार जोड़ी जो है इसमें हार्ट होते हैं। अब देखिए भाई, और इसकी खास बात क्या है कि जो अभी मैं बता रहा था कि इसके साइजोसील जो कैविटी होती है, बॉडी कैविटी, उसमें सिलोमिक फ्लूइड होता है। और ये सिलोमिक फ्लूइड क्या करता है? Coelomic fluid work as hydraulic skeleton. किसकी तरह कार्य करता है? हाइड्रोलिक स्केल्टन, हाइड्रोलिक कंकाल की तरह कार्य करता है। जैसे कंकाल नहीं साइज को बिल्कुल फिक्स कर देता है, वैसे इसमें भी हाइड्रोलिक स्केल्टन होता है, प्रेशर के साथ बिल्कुल टाइट कर देता है। एस एड्स इन लोकोमोशन, जो इसके कारण इसमें क्या होता है? लोकोमोशन होता है, ठीक है। तो अर्थात सिलोमिक जो फ्लूइड होता है हेल्प करता है किसमें? लोकोमोशन में। और किसके द्वारा होता है? हाइड्रोलिक स्केल्टन के द्वारा, ठीक है। Earthworm शोज, earthworm क्या प्रदर्शित करता है? Tube in tube plan, tube within tube, मतलब यह प्लान किसमें होता है? Earthworm में होता है, ठीक है। यह पहले भी हम चर्चा कर चुके हैं। फेरेंजियल ग्लैंड्स, इसमें जो फेरेंजियल ग्लैंड्स होती है कंटेनिंग क्रोमोफिल सेल्स, क्या रखती है भाई? कौन सी कोशिकाएं? क्रोमोफिल सेल्स रखती हैं। सिक्रेटिंग म्यूकस, जो क्या किसका स्राव करती है? म्यूकस का, एंड प्रोटीएजेस, और प्रोटीएजेस का स्राव करती हैं फेरेंजियल ग्लैंड्स। ये सिक्रेटिंग म्यूकस क्या काम करती है? जैसे बिल ये बना रहा है तो बिल को चिकनाता है, बिल्कुल बिल में एकदम चिकनापन ले आता है, इसके शरीर पर भी एकदम चिकनापन ले आता है, ठीक है। ये ही म्यूकस, ठीक है, म्यूकस चिकनापन प्रदान करता है। इन एट और नाइन, आठवें और नाइन जो खंड होता है इसका, इसमें होता है गिजार्ड। क्या होता है भाई? गिजार्ड, ये ध्यान रखिएगा, kechua में गिजार्ड आ गया, गी जी से गिजार्ड, जी से ग्राइंडिंग, ठीक है। और थिक मस्कुलर ऑर्गन होता है फॉर ग्राइंडिंग, और इसका काम होता है भोजन को पीसना, ठीक है। यह भोजन को पीसने का काम करता है कौन? गिजार्ड। यह kechua में पाया जाता है, थिक मोटी मस्कुलर ऑर्गन है, ठीक है, और इसका काम होता है भोजन को पीसना। ये कहाँ पाया जाता है? आठवें और नौवें खंड में। और यही एक अगली खास बात है टिफ्लोसोल। टिफ्लोसोल क्या है भाई? Typhlosole is a highly glandular, ये कैसा होता है? हाईली ग्लैंडुलर है टिफ्लोसोल। और ये काम क्या करता है? Increasing the area of absorption of digested food, जो पचे हुए जो भोज्य पदार्थ है उसको क्या करता है? एब्जॉर्प्शन करता है। जैसे अपने लोग में क्या है भाई, अपने लोग में विलाई पाया जाता है जो ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रफल प्रदान करता है भोजन को एब्जॉर्ब करने के लिए, उसी तरीके से यहाँ टिफ्लोसोल है। क्या है भाई? टिफ्लोसोल है, और डाइजेस्टेड फूड को क्या करता है? एब्जॉर्ब करने के लिए, यानी एरिया बढ़ाता है, इंक्रीज करता है, ठीक है।
Earthworm are omnivorous. Earthworm कैसे होते हैं भाई? ओमनीवोरस होते हैं, ठीक है। Undigested particle as faeces are called casting. जो इसमें अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल होता है उसका जो फेसिस कहलाता है, कास्टिंग कहलाता है भाई। क्या कहलाता है? कास्टिंग। अब देखिए अगली खास बात क्या भाई, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम कैसा होता है? क्लोज टाइप का होता है। इसमें blood vascular system closed type का होता है बिल्कुल, ठीक है। अब ब्लड इज रेड, इसका जो ब्लड होता है, यह बात आप बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है। Blood is red in colour, colour में कैसा होता है? लाल होता है। रिस्पायरेटरी पिगमेंट हीमोग्लोबिन, इसमें जो रिस्पायरेटरी पिगमेंट होता है हीमोग्लोबिन होता है, is dissolve in the plasma, blood plasma, जो किसमें घुला होता है? इसके ब्लड प्लाज्मा में घुला होता है। हीमोग्लोबिन जो होता है इसके ब्लड प्लाज्मा में घुला होता है, ठीक है। Earthworm has no respiratory system, इसमें कोई रिस्पायरेटरी सिस्टम नहीं होता है, श्वसन तंत्र नहीं होता है। और इसमें जो श्वसन की क्रिया होती है किसके द्वारा होता है? थ्रू स्किन, स्किन के द्वारा, बॉडी सरफेस के द्वारा होता है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है कि एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या है? एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट आर यूरिया, इसका जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है वह यूरिया है और अमोनिया है और इसके साथ साथ दूसरे भी हैं। यूरिया 50%, अमोनिया 40%, 10% में अन्य हैं। इस तरीके से इसका जो निष्कर्ष पॉइंट है जो पूछा जाता है वो क्या है भाई, इसको ध्यान रखिए कि earthworm are mainly ureotelic. Earthworm is mainly कैसा होता है भाई? यूरियोटेलिक होता है, यह बात भी ध्यान रखिएगा, यूरियोटेलिक होता है, ठीक है। यूरिया क्योंकि सबसे ज़्यादा इसमें कितना परसेंट निकल रहा है? 50%, तो यूरियोटेलिक हो गया। Earthworm has well developed nervous system, इसमें वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। और इट हैज़ अ ब्रेन, इसमें ब्रेन भी होता है बट नो हेड, लेकिन इसमें हेड नहीं होता है। अब इसके सेंस आर्गन की हम बात करते हैं तो सेंस आर्गन इसमें देखिए, सेंस आर्गन इसमें तीन होते हैं, एक तो एपिडर्मल होते हैं, एक बक्कल रिसेप्टर होते हैं, एक फोटो रिसेप्टर होते हैं। सेंस आर्गन देखिए तीन प्रकार के, एक epidermal sense organ, buccal receptor और फोटो रिसेप्टर। इसका काम एपिडर्मल का क्या होता है, जो बाहर सतह की ओर होता है उसे टैंगो रिसेप्टर होता है, एक प्रकार का, किसकी तरह कार्य करता है, टैंगो रिसेप्टर की तरह। बक्कल रिसेप्टर ऑल्फैक्टरी की काम करता है और फोटो रिसेप्टर ऑप्टिक ऑर्गन की तरह कार्य करता है, ठीक है। अब इतना तो आप समझ ही रहे हैं, ऑप्टिक मतलब प्रकाश संवेदी होता है, अल्फा फैक्ट्री मतलब जो सूंघ हूंघ करके काम करता है, ठीक है। टच रिसेप्टर होता है, टैंगो रिसेप्टर्स होता है, epidermal. Earthworm has no eye, इसमें कोई आई नहीं होती है, आंख नहीं होती है Earthworm में। और इसका देखिए फर्टिलाइजेशन, यह भी हाईलाइटर द्वारा हाईलाइट किया गया है। फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, इसमें फर्टिलाइजेशन कैसा होता है, एक्सटर्नल होता है, शरीर के बाहर होता है। एंड ऑकर इन कोकून, और इसमें किसमें, कोकून में पाया जाता है। क्या पाया जाता है भाई, कोकून। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है और ऑकर्स इन कोकून, कहाँ पाया जाता है, कोकून में, ठीक है।
कपुलेशन इन नाइट, इसमें कपुलेशन कैसा होता है, जुट कब होते हैं भाई? ड्यूरिंग रेनी सीजन। कब होते हैं? बरसात के समय में। ये बरसात हो रही हो मस्त झमाझम और रात का मौसम हो, तब इसमें क्या होता है? कपुलेशन। ठीक है, कपुलेशन होता है रात के समय में, बरसात के मौसम में। तो गाना भी सुने होंगे, बरसात के मौसम में तन्हाई के अलम में जिंदा हूँ अभी जी लेने दो, अब भरी बरसात में पी लेने दो। कुछ, कुछ बात नहीं है, लेकिन हम लोगों के यहाँ अपने इस मतलब है कपुलेशन, kechua में कपुलेशन नाइट के समय में रेनी सीजन में होता है। Cocoon, cocoon formed by glandular clitellum, किसके द्वारा इसका निर्माण होता है? ग्लैंडुलर क्लाइटेलम के द्वारा निर्माण होता है। किसका? कोकून का। और इसका जो लाइफ स्पैन है, जीवन काल है kechua का भाई, अबाउट, अ, लगभग साढ़े तीन से साढ़े दस साल तक ये जीवित रहते हैं। साढ़े तीन से साढ़े दस साल तक ये जीवित रहते हैं। और kechua की अगली खास बात क्या है कि इसमें कोई लार्वल कंडीशन नहीं पाई जाती है, kechua में कोई लार्वल कंडीशन नहीं होती है। तो दोस्त चलिए, आपको वीडियो कैसा लगा आप वीडियो को वीडियो में अंत में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए आज की क्लास में यहीं तक, ओके, thank.